जय हिंद प्यारे साथियों, रोजगार विद अजय यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में फूड डिपार्टमेंट से वैकेंसियाँ निकलने वाली हैं। आपने बहुत सारे वीडियो का थंबनेल देखा होगा, बहुत सारे यूट्यूबर ने इसके ऊपर वीडियो बना रखा है। आज मैं यहाँ पर बिल्कुल फुल डिटेल से बात करने वाला हूँ कि जो फूड डिपार्टमेंट से जो वैकेंसियाँ निकलने वाली है, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया से जो वैकेंसियाँ निकलने वाली हैं, उनमें एज लिमिट क्या होगी, उसकी क्वालिफिकेशन क्या होगी, यहाँ पर आपको सैलरी कितनी मिलेगी, आपकी जॉब लोकेशन क्या रहेगी, आपका वर्किंग क्या रहेगा, सारा सब कुछ बिल्कुल फुल डिटेल से मैं यहाँ पर आपके साथ बात करने वाला हूँ। तो सबसे पहले बता दूँ, ये बिल्कुल परमानेंट गवर्नमेंट वैकेंसियाँ रहेंगी। और उसके बाद में हम बात करते हैं, देखो एफसीआई में टोटल 4710 पदों पर वैकेंसियां आने की पूरी पूरी प्रबल संभावना बन रही है। अब इसमें क्या है कि जो टोटल वैकेंसी हैं उनको टोटल चार कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, grade first, grade second, grade third और ग्रेड फोर्थ। जो ग्रेड फर्स्ट होता है उसमें बिल्कुल टॉप लेवल की वैकेंसियां आती हैं जिनमें ओवरऑल बिल्कुल डायरेक्टर शामिल होते हैं। तो जो टॉप लेवल की जो वैकेंसियाँ होती है जिनको हम ग्रेड फर्स्ट बोलते हैं, उनकी वैकेंसियाँ यहाँ पर नहीं निकली हैं। अब जो वैकेंसियाँ निकलने वाली हैं उसमें ग्रेड सेकंड, ग्रेड थर्ड और ग्रेड फोर्थ, इन तीन ग्रेड की वैकेंसियाँ निकलने वाली हैं। ग्रेड सेकंड में मैनेजर काउंट होते हैं, वो फिर चाहे मैनेजर कैसा भी हो, चाहे ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड हो, चाहे किसी मशीन से रिलेटेड मैनेजर हो, चाहे अकाउंट से को संभालने वाला मैनेजर हो, ओवरऑल ग्रेड सेकंड में मैनेजर पोस्ट काउंट होती है। उसके बाद आता है ग्रेड थर्ड। ग्रेड थर्ड में टाइपिस्ट आता है, इसके अलावा स्टेनोग्राफर आता है, असिस्टेंट आता है। ये सारी की सारी जो पोस्ट हैं वो ग्रेड थर्ड में आती हैं। और वॉचमैन और जो डिलीवरी करने का काम करने वाला है वो सारे आते हैं ग्रेड फोर्थ में। तो यहाँ पर ग्रेड फर्स्ट की जो वैकेंसियाँ हैं वो डायरेक्टली इस तरीके से नहीं निकलती, उनका सिलेक्शन लिया जाता है, एक अलग ही प्रोसेस होता है उसका। तो अब फ़िलहाल में हम बात करने वाले हैं 4710 वैकेंसियों के बारे में, जो कि ग्रेड सेकंड, ग्रेड थर्ड और ग्रेड फोर्थ तीन डिपार्टमेंट से, तीन ग्रेड से वैकेंसियाँ निकलने वाली हैं। अब देखो, सबसे पहले मैं बात करूं यदि ग्रेड फोर्थ के बारे में, ग्रेड फोर्थ में टोटल इक्कीस सौ चौवन वैकेंसियाँ हैं, ग्रेड थर्ड में टोटल पच्चीस सौ इक्कीस वैकेंसियाँ हैं और ग्रेड सेकंड में टोटल पैंतीस वैकेंसियाँ हैं। अब यदि ग्रेड फोर्थ के बारे में बात करें, जहां पर दो हज़ार एक सौ चौवन वैकेंसियां हैं, इसमें वॉचमैन की वैकेंसियां हैं और वॉचमैन के लिए जो क्वालिफिकेशन है वो चाहिए आठवीं पास, ठीक है, दसवीं पास भी चलेगा लेकिन मिनिमम आठवीं पास होना चाहिए और एज होनी चाहिए जनरल कैटेगरी के अकॉर्डिंग पच्चीस साल। उसके बाद में हम बात करते हैं ग्रेड थर्ड। ग्रेड थर्ड में टोटल पच्चीस सौ इक्कीस वैकेंसियाँ हैं, जिसमें टाइपिस्ट, असिस्टेंट और स्टेनोग्राफर, ये तीन वैकेंसियाँ हैं। इसके लिए कुछ वैकेंसियाँ हैं जिनके लिए ग्रेजुएशन भी चाहिएगी और कुछ वैकेंसियाँ जिनके लिए केवल ट्वेल्थ भी चाहिएगा। जैसे एलडीसी है, इसके लिए ट्वेल्थ चाहिए, स्टेनोग्राफर इसके लिए ट्वेल्थ चाहिए या फिर जो असिस्टेंट है उसके लिए ग्रेजुएशन चाहिए। और यहाँ पर जो एज लिमिट है वही पच्चीस साल है जनरल कैटेगरी की। उसके बाद में हम बात करते हैं ग्रेड सेकंड, जिसमें मैनेजर की वैकेंसियाँ हैं। इसके लिए ग्रेजुएशन होना बिल्कुल कंपलसरी है और एज जनरल की पैंतीस साल होनी चाहिए। बाकी जो अदर कैटेगरी के कैंडिडेट हैं जैसे ओबीसी, एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी, इनको स्पेशल गवर्नमेंट रूल रेगुलेशन के अकॉर्डिंग छूट दी जाने वाली है। जैसे ओबीसी के कैंडिडेटों को तीन साल की एज में छूट मिलेगी, एससी एसटी के कैंडिडेटों को पाँच साल की छूट मिलेगी। जो एफसीआई डिपार्टमेंट में ऑलरेडी काम कर रहे हैं उनकी एज पचास साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। पीडब्ल्यूडी जनरल कैटेगरी के लोगों को दस साल की छूट मिलेगी, पीडब्ल्यूडी ओबीसी के कैंडिडेटों को तेरह साल की छूट मिलेगी और पीडब्ल्यूडी एससी एसटी के कैंडिडेटों को यहाँ पर पंद्रह साल की छूट मिलेगी। तो इस तरीके से ये एज में इनको छूट मिलने वाली है। उसके बाद में फ़ी स्ट्रक्चर के बारे में बात करें तो सबसे पहले हम बात करते हैं ओबीसी, जनरल और ईडब्ल्यूएस की। तो ग्रेड सेकंड का फॉर्म अप्लाई करते हैं आप तो आपकी फॉर्म फीस एक हज़ार रुपये रहेगी। ग्रेड थर्ड के लिए फॉर्म अप्लाई करते हैं तो लगभग पाँच सौ रुपये रहेगी और ग्रेड फोर्थ के लिए हो सकता है आपकी फ़ीस ना लगे या फिर पाँच सौ रुपये रहेगी। इसके अलावा यदि हम बात करें एस सी, एस टी और पी डब्ल्यू डी, तो S T, S C, P W के पी डब्ल्यू डी कैटेगरी के कैंडिडेटों की कोई फीस नहीं लगेगी। फिर चाहे आप ग्रेड सेकंड के लिए अप्लाई करो या थर्ड के लिए अप्लाई करो या फोर्थ के लिए अप्लाई करो। अब हम यहाँ पर सैलरी के बारे में बात करते हैं। यदि आप ग्रेड सेकंड मैनेजर के पद के लिए यहाँ पर अप्लाई करते हैं तो आपकी जो सैलरी है वो साठ हज़ार रुपये पर मंथ से लेकर एक लाख अस्सी हज़ार पर मंथ तक रहने वाली है। एलडीसी की सैलरी पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर पैंतालीस हज़ार तक, एमटीएस की सैलरी उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेकर पैंतीस हज़ार तक, स्टेनोग्राफर की सैलरी अट्ठाईस हज़ार छः सौ से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ तक और वॉचमैन की सैलरी अट्ठारह हज़ार से लेकर बाईस हज़ार तक रहेगी। ध्यान रहे यहाँ पर जो वॉचमैन है, जो वॉचमैन की जो वैकेंसियाँ हैं जिसको हम ग्रेड फोर्थ बोल रहे हैं, यहाँ पर जो एक्स सर्विसमैन के जो कैंडिडेट हैं उनको स्पेशल यहाँ पर छूट दी जाएगी। साथ ही साथ गवर्नमेंट रूल रेगुलेशन के अकॉर्डिंग एक गवर्नमेंट सर्वेंट को जो अलाउंस मिलते हैं और जो भत्ते मिलते हैं सारे के सारे सब कुछ यहाँ पर इनको मिलने वाले हैं। अब सबसे मेन हमारा मुद्दा आता है कि ये आखिरकार वैकेंसी कब तक आएगी। तो प्यारे साथियों, ये जो वैकेंसी है ये अगस्त के लास्ट तक हंड्रेड परसेंट इसका नोटिफिकेशन आ जाएगा, ठीक है। हाँ, बाकी आप इस वैकेंसी के संबंध में ऑलवेज अपडेट रहना चाहते हो तो प्लीज़ एक बार इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ आपका कोई भी डाउट हो, कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप डायरेक्टली कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आपको देखने के लिए। Thanks, bye.